चलिए और एक मिटसेम का पेपर डिसकस करते हैं प्रिवियस यहर का नेटवर्क के उपर विट नॉन परसिस्टेंट कनेक्शन बिट्वेइन ब्राउजर एंड ओरिजन सर्वर इस पॉसिबल फॉर सिंगल टी सीपी सेग्मेंट टू डिस्टेंट एस्टीटीप फरकने पड़ता है वैसे नॉन परसिस्टेंट में एक कनेक्शन में हम एक ही रिक्वेस्ट करते हैं और परसिस्टेंट में हम एक टी सीपी कनेक्शन में बहुत सरे रिक्वेस्ट कर सकते हैं लेकिन जो भी हो एक टी सीपी सेग्मेंट में हमेसा एक ही स्टीटीप रिक्वे कर सकते हमको जो डेटा चाहिए को एक फाइल डाउनलोड करना है तुमको तो फाइल हमको पूरा डिक्टो चाहिए उसका एक भी बिट इधर से उदर हो गया तो पूरा उसका मीनिंग बदल सकता है FTP, File Transfer Protocol हमें कोई फाइल चाहिए हमको पूरा exact चाहिए reliable protocol यूज़ करना UDP से नहीं हो सकता है SMTP हमको email चाहिए मानलो email में तुमने मानलो किसी को instruction दिया कि हमें 10,000 रुपय चाहिए उसने मानलो वहां पर change हो गया और वह 100 रुपया हो गया तुमको तो कम पैसे मिलेंगे फिर किसी सोगर पैसा लेना है तुमको तो यह example है ऐसा कुछ भी change हो गया तो उसका पूरा meaning बदल सकता है या तो फिर totally corrupt हो सकता है तो इसलिए यह जो protocols है इनको reliability चाहिए तो वो UDP जैसा एक unreliable protocol यूज नहीं कर सकते तो यह होता है MX record होता है is it possible for an application to enjoy reliable data transfer even when the application runs over UDP if so how हो सकता है अगर आप application layer में बहुत ज़्यादा code लिखोगे तो UDP के packet में आप पो TCP जैसा सब कुछ करना शुरू करो की sequence number डालो फिर application layer में ऐसे बैठेर हो कि चल आउट of order आ गया एक packets को भेजो UDP के तो पूरा जो TCP का जो पूरा जो algorithm है वो अगर आप application layer पे बना हो और नीचे UDP यूज करो तो हाँ reliability आ सकता है लेकिन लेकिन वो करना भी पूरा मितलब wasteful हो जाएगा न क्योंकि अब TCP अगर नीचे यूज कर सकते हो तो UDP क्यों यूज करना है इन अवर reliable data transfer protocol RDT why did we need to introduce sequence numbers अचा जो यह जो RDT होते हैं मैं थोड़ा सा ब्रीप में बताता हूँ तो जो हमने stop and wait देखा था और नहीं तो go back and selective repeat तो उनके बारे में यह question में बात कर रहे हैं थोड़ा सा पुराना question होगा इसलिए तो आपको साधे term सुनानी होगा आपने sequence numbers हमने क्यों introduce किया क्योंकि हमको packets को वहां पे in order रखना है उनका order बिगड़ गया तो फिर कैसे पता चलेगा कौन सा packet जाके पहुंचा कौन सा packet next आना है किसका acknowledgement भेजे सेंडर को पता चलना चाहिए कि मैं कहा तक डेटा रखूं विंडो में किसको निकाल दूं तो उन सब के लिए sequence number चाहिए ठीक है consider sending a packet from a source host to a destination host over a fixed route let's explain the delay components तो यह जो मिडसम question का जो पार्ट वन है जो इसके पहले मैंने जस्ट पोस्ट किया है उसमें मैंने यह discussion किया है तो वो वीडियो आप जाके देख लें यह question repeat हुआ है वो वीडियो नमबर वन में मिडसम वाले जो वीडियो उस सीरीज का पहले वी यह अगर आप मेरे go back end वाला वीडियो देखेंगे तो डीटेल में मैंने उसमें describe किया है कि कैसे अगर आप वो window size का limit को respect नहीं करोगे तो sender अगर retransmit करता है मानलो packet no.0 पुराना packet को तो receiver उसको नया packet 0 मानके ले सकता है तो बहुत ही interesting discussion हुआ है उस वीडियो में अगर आप आपको समझ में नहीं आया है तो वह वाले पार जो गो back end वाला वीडियो जाके देख लीजी आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा वो वीडियो के थोड़ा सा end में है तो थोड़ा सा skip करके देख लेना Alice with a web-based email account sends a message to Bob who accesses his mail from his mail server is in pop3 discuss how the message gets from Alice host to Bob's host तो यह मेरा जो email वाला वीडियो है email protocol वाले वीडियो के end में यह मैंने समझा हुआ हुआ है तो इसमें Alice क्या करेगी HTTP यूज करके message को अपने computer से google को भेज़ देगी फिर google SMTP यूज करके मानलो बॉब अगर yahoo यूज कर रहा है तो yahoo के server को भेज़ेगा फिर बॉब क्या करेगा IMAP या POP3 यूज करके message access agent को यूज करके वो mail को अपने mailbox से निकालेगा वी भी सो रहा होगा सुबह उटके वो निकालेगा लेकिन वो HTTP यूज करेगा लेकिन Alice HTTP यूज करके अपने mail को Gmail को भीजेगी इसका पूरा जो diagram है वो उस video के end में मैंने अच्छे से describe किया हुआ हुआ अनफॉर्माटेट टेक्स्ट माइम हेडर तो यह यह वाला जो वीडियो है पहला वाला जो वीडियो है मिड्सम के प्रिवियस यह के पेपर के solution मैंने बनाया इसके पहले मैंने जो पोस्ट किया है वीडियो नॉमर वन उसमें मैंने यह describe किया यह question repeat हुआ है तो उसका answer आप होगे तो आपको easy रहेगा earth to a distant planet is approximately distance दे दिया है यहाँ पे channel utilization stop and wait protocol दिया है 64 mbps दिया है आपका bandwidth frame size दिया है speed of light दिया है यह distance दिया गया है speed of light दिया गया है तो इससे आपको one sided propagation delay मिल जाएगा जो propagation delay है यह क्या है यह length by speed ठीक है तो इसको अगर हम two से multiply करें तो हमको almost rtt मिल गया हमको bandwidth भी दिया गया है यहाँ पे तो अगर हम bandwidth को rtt से multiply करें तो हमको size of link मिल गया ठीक है और हमको पता है कि stop and wait में maximum एक ही packet link पे हो सकता है तो packet का size कितना है 32 kb तो अगर हम size of packet को लें और ध्यान में रखना units को हमसे ध्यान में रखना यहाँ पे देखो यह k है यह 10 to the power 3 है और यह capital B है मतलब इसको bits में करना है अगर तुमको करना है तो into 8 करना मत बूलना size of packet divided by size of link करना है size of link क्या है bandwidth into rtt तो इससे आपको utilization मिल जाएगा और एक formula जो कि कुछ sections में पढ़ाया गया है वो है 1 by 1 plus 2a ठ यूज करके भी आप utilization निकाल सकते हो इसमें जो a है यह basically इसको मैं खुलके लिख देता हूँ 1 by 1 plus 2 into pd by td यह pd जो है यहाँ पर हमने निकाला length by speed करके लेकिन जो transmission delay है वो कैसे निकालोगे आप ऐसे निकाल सकते हो वो हो जाएगा size of packet by bandwidth जो कि 64 mbps दिया है ना देखो यहा है packet bytes में है तो थोड़ा ध्यान में रखना तो divided by bandwidth तो size of packet divided by bandwidth करने से आपको transmission delay मिल गया length divided by speed करने से आपको pd मिल गया इसको 2 से multiply करना है और 1 by 1 plus 2 into यह करना है तो आपको उससे भी utilization मिल सकता है answer थोड़ा सा अलाग आएगा लेकिन आप अगर clarity of utilization formula वाला वीडियो देखोगे अब मैं मैं बिलकुल आपको insist करूँगा आप देख लो कि दोनों formula इतने अलग भी नहीं होते यह जो formula है size of packet by size of length यह आप go back end में use कर सकते हो selective repeat में use कर सकते हो और आपको acknowledgement packet का size उसको ignore भी नहीं करना है वो यह formula में सारे हो सकते हैं अगर यह formula यह करोगे go back end selective repeat आपको window size by 1 plus 2 2a करना पड़ेगा और इसमें आपको acknowledgement packet के size को ignore करना पड़ेगा जो भी करना एक्जाम में अच्छे से आपका assumption को लिखके करना है Centralized P2P, Decentralized P2P पहले वाले solution के वीडियो में मैंने बता दिया मिट्सम प्रिवियस यर क्वेश्चिन वाले में क्वेश्चिन रिपेट हुआ है अच्छा conditional get भी उस वाले वीडियो में है connection establishment of TCP protocol में अब लिखोगे कैसे client अपना एक random initial sequence नमबर बनाता है तो act flag को on करके client को भेशता है client फिर अपना जो initial sequence में प्लस one करके sequence समर्ब डालके एक act packet भेशता है तो उससे connection established होता है तो आप उसको लिख सकते हो थोड़ा सा states के बारे में लिख जाना जैसे कि sin sent, sin received और established state में है शुरू में वो दोनों close state में रहते है फिर एक-एक passive open में रहता है फिर एक-एक active open में रहता है तो वो सब थोड़ा सा देख लेना TCP congestion control बहुत कुछ लेख सकते हैं इसमें पहले इतना है कि congestion होता है क्यों है flow control है तो congestion control क्यों चाहिए क्योंकि रास्ते में भीड़ बढ़ सकता है router में buffer overflow हो सकते है routers packet drop कर सकते हैं कैसे पता जलता है three duplicate acts आख सकते हैं नहीं तो तुमारा retransmission timer timeout भी हो सकता है अचा कैसे इसको solve करें CW&D ले फिर उसको slow start जो है exponential increase उसको समझाना है थोड़ा सा ताइम देखके नंबर का है थोड़ा थोड़ा करके देखना है फिर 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 congestion avoidance है additive increase उसको थोड़ा देखाना है और ताहो TCP और रेनो TCP बारे में थोड़ा थोड़ा state diagram अगर हो सकता है अगर time है तो व गंटे से इसको लिख सकते हो लेकिन जतना मार्क है उसके हिसाब से इसको लिखना है थैंक यू